Hello friends, welcome back to our channel explainer angel. Friends, आज मैं जिस ड्रामे का एक्सप्लेनेशन करने वाली हूँ उसमें हम देखेंगे जिस दिन भाई बॉर्न होता है उसी दिन बहन सुसाइड कर लेती है। एक ही घर में एक ही दिन खुशी और गम दोनों का माहौल होता है। दोनों में उलझा ये परिवार मासूम बेटे की तरफ देखना भी पसंद नहीं करता। ऐसे में वो मासूम बच्चे को कितनी तकलीफ का सामना करना पड़ता है यह सब आपको वीडियो में ही पता चलेगा, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलते हैं एक्सप्लेनेशन की तरफ। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको ऐसी शानदार कहानियां टाइम से मिलती रहें। कहानी शुरू होते ही हमें एक लेडी को दिखाया जाता है जिसको लेबर पेन हो रहा था। अब वो हॉस्पिटल जाती है, बड़े ही परेशानी से बेटे को जन्म देती है। तभी उस बच्चे की बड़ी बहन पानी में जंप करके सुसाइड कर लेती है, जिसका नाम हेनम होता है। ये खबर हेनम के फादर को जब पता लगती है तब वो हॉस्पिटल से भागते हुए फौरन ही अपनी बेटी के पास आते हैं, लेकिन तब तक उनकी बेटी की जान जा चुकी थी। हेनम के सुसाइड करने के पीछे की क्या वजह थी ये बात किसी को भी पता नहीं थी। जाने क्यों उसने पानी में जंप करके भाई के birthday को विश करके सुसाइड कर लिया था। अब हमें 18 साल के बाद का सीन दिखाया जाता है जब गोलू 17 साल का हो गया था, लेकिन इस 17 साल में उसने आज तक अपने birthday को कभी भी सेलिब्रेट नहीं किया था। न ही उसके फादर कभी उससे ठीक से बात करते थे। 17 सालों के बीच उसके फादर कभी उसको बेटा कहकर भी नहीं पुकारे थे। बस माँ की छांव में पल बढ़कर आज वो इतना बड़ा हो गया था। लेकिन गोलू को फादर की इस कमी का एहसास अब होने लगा था। वो इस घर में रहते हुए ये समझ गया था कि कभी भी उसका birthday सेलिब्रेट नहीं किया जाएगा, उसकी वजह उसकी बड़ी बहन है, इसलिए मन ही मन वो अपनी बहन से नाराज भी रहा करता था। खैर, गोलू की माँ का अटूट प्यार गोलू को मिल रहा था क्योंकि वो अपने बेटे से बहुत ही प्यार करती थी। गोलू को हर वक्त अपनी नजर के सामने ही रखा करती थी। आज जाने कैसे गोलू के पिता उसको रूम की चाबी दे दिए। ये birthday की उसकी गिफ्ट होती है। बस फादर के इस तरह सी बात और गिफ्ट को पाकर गोलू आज बहुत ही खुश होता है। वो अपने उस गंदे से रूम में जाता है, चुपके से खुद को खुद का ही birthday विश करता है और फिर तारे गिनते हुए जाने कब वो सो जाता है। तभी दूसरी तरफ हम इस ड्रामे के हीरो मैक को देखते हैं जो कि अब सेलिब्रिटी बन चुका था। उसकी न्यू फिल्म आने वाली थी जिसका प्रमोशन वो जोरों शोरों से कर रहा था और अपने फैंस के बीच बैठा होता है। तभी उसके फैंस उसे पूछने लगते हैं क्या उनका हीरो अभी भी सिंगल है, जिस पर मैक के पास कोई भी लफ्ज नहीं रहता सिवाय हाँ के। ये कहकर फैंस के बीच से वो चला जाता है और अपने सेक्रेटरी से कहता है कि वो कुछ दिनों के लिए तन्हा वक्त गुजारने के लिए यहाँ से बाहर जाने वाला है। हालांकि वो मना करती है, लेकिन मैक रुकता नहीं, सीधा ही हेनम के उस सुसाइड वाली जगह पर पहुंच जाता है जहाँ पर वो पानी में व्हाइट रोज को फेंकते हुए कहता है कि आज सत्रह साल बीत गए हैं, लेकिन मोहब्बत हमारी अभी भी ताज़ी है। यूं बिना बताए मेरी जिंदगी से क्यों गई? ये सवाल उम्र भर मुझ में बना रहेगा और मैं हर साल तुम्हें इस जगह देखने आता रहूंगा। तभी उसका फ्रेंड आता है जिसका नाम वीरू होता है। वो मैक से कहता है इतने सालों में तुम उसे भूल नहीं सके, लेकिन अब उसे भूलने की कोशिश करो वरना तुम्हारी लाइफ डिस्ट्रॉय हो जाएगी। उसकी ये बात सुनकर मैक रोने लगता है और कहता है कि जिसे वो इतना चाहता था उसके सुसाइड के पीछे की वजह भी वो नहीं जान सका। क्या यही उसका प्यार था? फिर कहता है कि खैर जब तक ये वजह उसे पता नहीं लग जाएगी तब तक हर पल अपनी यादों से वो हेनम को जोड़े रखेगा। ये कहकर वो गोलू के बारे में उससे पूछने लगता है, क्योंकि मैक को पता था कि हेनम का एक भाई है जो कि अब सत्रह साल का हो गया है और उसी से ये पता लग सकता है कि हेनम के सुसाइड के पीछे की क्या वजह थी। जिस पर बीरू कहता है कि ठीक समय का इंतजार वो कर रहा है और जल्द ही सब कुछ पता लगाकर उसे बता देगा। तभी मैक के सेक्रेटरी के उसके पास कॉल आती है, तब पता चलता है कि कुछ मैगजीन कवर पिक्स के लिए उसे अर्जेंट ही जाना होगा। ये सुनने के बाद मैक निकल पड़ता है। अगले दिन गोलू स्कूल जाता है जहाँ पर उसकी एक फ्रेंड होती है जो बहुत ही खुश हो रही होती है क्योंकि मैक जैसे सेलिब्रिटी को देखने का चांस जो उससे मिल रहा था। ये बात जब वो गोलू से कहती है तो वो कोई खास इंटरेस्ट नहीं लेता और वो क्लासरूम में चला जाता है। क्लास खत्म होने के बाद सारे ही लोग स्कूल से आने लगते हैं। इसी स्कूल में वीरू भी जॉब करता था, इसलिए वो गोलू पर तगड़ी नजर बनाए हुए था और आज वो गोलू से थोड़ी बहुत बात करता है, लेकिन गोलू उससे अनजान होता है। खैर अब घर आने के बाद गोलू अपने रूम में जाता है। उसके रूम में रिनोवेशन का काम हो गया था और ये गोलू की बहन का रूम था। इस रूम को सत्रह साल के बाद आज ओपन किया गया था, इसलिए इस रूम को मरम्मत की सख्त जरूरत थी जो कि अब हो चुकी थी। इसलिए रूम बहुत ही प्यारा लग रहा था जिसका मजा अब गोलू डोर को बंद करके ले रहा था। तभी रूम में एक लड़की नजर आती है जिसे देखकर गोलू उसके बारे में पूछने लगता है। तब पता चलता है कि वो लड़की उसकी बहन है। तभी गोलू को अपनी बहन की फोटो याद आती है, तब वो उससे डर जाता है कि ये बहन नहीं बल्कि बहन का भूत है, इसलिए वो दूर भागने लगता है। लेकिन हेनम उसे रोक लेती है और कहती है कि वो उसकी बड़ी बहन है, इसलिए उसको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बस उसके साथ थोड़े वक्त बिताना चाहती है। और हेनम को इस बात की सबसे ज्यादा खुशी है कि वो किसी को नजर नहीं आती, सिर्फ गोलू ही उसे देख पा रहा था। खैर अब भाई बहन की अच्छी दोस्ती हो जाती है। गोलू कहता है कि पुनर्जन्म लेकर वो वापस से दुनिया में क्यों नहीं आ जाती, जिस पर हेनम कह देती है कि पुनर्जन्म का ऑफर क्लोज हो चुका है, इसलिए जन्म लेना तो मुमकिन नहीं, अब ऐसे ही वो उसके साथ रहा करेगी। जिस पर गोलू कहता है कि आखिर उसने सुसाइड क्यों किया। और फिर उसी दिन जिस दिन गोलू बॉर्न होने वाला था, गोलू की इस बातों को सुनकर हेनम कोई भी जवाब नहीं दे पाती, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि वो सारी ही बातों को भूल गई है, जैसे उसकी लाइफ से कुछ पल मिस हो गया है, बस ऐसा ही अब उसे फील हो रहा था। जिस पर गोलू कहता है कि अब वो बीती बातों को याद कराने में उसकी मदद करेगा। अब ऐसे ही दिन बीतते हैं, भाई बहन में बातें काफी ज्यादा होने लगती है। तब गोलू को पता चलता है कि हेनम की डेथ के बाद उसके पिता हेनम के रूम में उसकी अस्थियों को रखते हुए दोबारा से हेनम को इस रूम में बुलाए थे। हेनम मरने के बाद भी पापा की बात को इनकार ना कर सकी, फौरन एक कमरे में आ गई। तब उसने देखा कि उसके फादर अपनी बेटी के लिए बहुत ही रो रहे हैं। पूरे घर में खामोशी के वजह अब बस हेनम ही बनी हुई थी। हर पल हेनम के फादर खुद में गुम रहा करते थे। ये बातें हेनम की सौतेली माँ को बहुत ही बुरी लगती है। वो हेनम के फादर पर बहुत ही गुस्सा करती हैं और कहती हैं कि एक के मरने से पूरे घर को क्यों मार डाले हैं, एक कमरे में क्यों खुद को बंद रखते हैं। बीबी की ये बात सुनकर उस दिन हेनम के फादर आखिरी बार अपनी बेटी के लिए बेटी के रूम में दिल भर के रोती हैं। उनके साथ हेनम भी रो पड़ी थी। फिर हेनम के फादर उस दिन रूम को लॉक कर दिए थे। इस तरह हेनम उस कमरे में रह गई थी। इस तरह सत्रह साल हेनम उस रूम में कैद रही थी। आज सत्रह साल के बाद उसे आज़ादी मिली थी, इसलिए रोती भी है और हंसती भी है। हंसती इसलिए है कि अब वो गोलू के साथ बाहर भी जाया करेगी और वो गोलू के स्कूल भी जाने की बात करती है, जिस पर गोलू स्टार्ट में थोड़े नखरे करता है और बाद में कहता है कि ठीक है, वो अपने साथ उसे स्कूल लेकर जाएगा। जिसके बाद ये लोग ड्रेस को सिलेक्ट करने लगते हैं, जिसमें हेनम को कुछ पुराने कपड़े नजर आते हैं, इसलिए वो उसे जलाने की बात करती है, जिस पर गोलू एग्री हो जाता है और बहन के कहने पर सारे ही कपड़ों को जलाने लगता है। तभी गोलू के फादर देख लेते हैं, तब वो उसके पास आते हैं और उसको स्लैप करते हैं और कहते हैं कि उन्होंने रूम दिया है, ना कि रूम में रखे हुए हर सामान को उसके नाम किया है। उसकी हिम्मत कैसे हुई कि उसने अपने बड़ी बहन के कपड़े को जलाया है, जिस पर गोलू कुछ नहीं बोलता, सिर्फ रोता है और वहां से चला जाता है। लेकिन तभी गोलू की माँ आती है और अपने हस्बैंड को मना करती हैं कि मरी हुई बेटी के लिए जिंदा बेटे को मारने की हिम्मत कैसे किए।
ऐसे बर्ताव अगर रहा तो ये भी मर जाएगा, फिर जीना इन्हीं यादों के साथ। ये कहकर उनके पास से चली जाती है। हेनम के फादर रोते हुए जले कपड़ों को उठाने लगते हैं। उधर गोलू रो रहा था, तभी उसके पास उसकी बहन आती है। गोलू उसे देखकर कहता है, पापा ने कभी प्यार किया ही नहीं, लेकिन नफरत जरूर उससे किया है। मरी तो वो है, लेकिन उसकी सजा गोलू को क्यों मिल रही है? आखिर क्यों? क्या गलती है गोलू की? उसे पैदा होते ही मर जाना चाहिए था, क्योंकि उसकी बहन ने उसके पीछे ये मुसीबत जो छोड़ दी, जो सारी उम्र गोलू का पीछा नहीं छोड़ेगी। लगातार गोलू ये बातें कहते हुए रोते जा रहा था और अपनी बहन को देखे जा रहा था, और बहन है कि अपने भाई को रोता हुआ देखकर रोने लगती है। तभी हमें मैक को दिखाया जाता है जो कि शराब में धुत हेनम को याद किए जा रहा था। अब वो बहुत ही फेमस हो गया था, लेकिन हेनम के बिना इस दौलत शोहरत का क्या करना, इसी गम में वो खोया रहता है। तभी उसकी सेक्रेटरी उसे बुलाती है और कहती है कि फोटोशूट के लिए जल्द ही आपको आना होगा। अब ये बात सुनकर मैक उसके पास जाता है, जहाँ पर फोटोशूट स्टार्ट होता है। अब उसे गोलू के स्कूल भी जाना होता है, लेकिन वो बहुत ही डिस्टर्ब होता है और उसके फैंस हैं कि उसका बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। इधर हेनम गोलू के साथ स्कूल जाने का प्लान बना रही होती है और यहीं पर इस पार्ट का एंड हो जाता है। अब अगले एपिसोड में हमें इसके आगे की कहानी का पता चलेगा, जो कि जल्द ही हमारे इसी चैनल पर अपलोड किया जाएगा। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें, जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आपके पास पहुंचे। फ्रेंड्स, ये कहानी आपको कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। कहानी शुरू होते ही हमें एक लेडी को दिखाया जाता है जिसको लेबर पेन हो रहा था। अब वो हॉस्पिटल जाती है, बड़े ही परेशानी से बेटे को जन्म देती है। तभी उस बच्चे की बड़ी बहन पानी में जंप करके सुसाइड कर लेती है, जिसका नाम हेनम होता है। ये खबर हेनम के फादर को जब पता लगती है तब वो हॉस्पिटल से भागते हुए फौरन ही अपनी बेटी के पास आते हैं, लेकिन तब तक उनकी बेटी की जान जा चुकी थी। हेनम के सुसाइड करने के पीछे की क्या वजह थी ये बात किसी को भी पता नहीं थी। जाने क्यों उसने पानी में जंप करके भाई के birthday को विश करके सुसाइड कर लिया था। अब हमें 18 साल के बाद का सीन दिखाया जाता है जब गोलू 17 साल का हो गया था, लेकिन इस 17 साल में उसने आज तक अपने birthday को कभी भी सेलिब्रेट नहीं किया था, न ही उसके फादर कभी उससे ठीक से बात करते थे। 17 सालों के बीच उसके फादर कभी उसको बेटा कहकर भी नहीं पुकारे थे। बस माँ की छांव में पल बढ़कर आज वो इतना बड़ा हो गया था। लेकिन गोलू को फादर की इस कमी का एहसास अब होने लगा था। वो इस घर में रहते हुए ये समझ गया था कि कभी भी उसका birthday सेलिब्रेट नहीं किया जाएगा, उसकी वजह उसकी बड़ी बहन है, इसलिए मन ही मन वो अपनी बहन से नाराज भी रहा करता था। खैर, गोलू की माँ का अटूट प्यार गोलू को मिल रहा था क्योंकि वो अपने बेटे से बहुत ही प्यार करती थी। गोलू को हर वक्त अपनी नजर के सामने ही रखा करती थी। आज जाने कैसे गोलू के पिता उसको रूम की चाबी दे दिए। ये birthday की उसकी गिफ्ट होती है। बस फादर के इस तरह सी बात और गिफ्ट को पाकर गोलू आज बहुत ही खुश होता है। वो अपने उस गंदे से रूम में जाता है, चुपके से खुद को खुद का ही birthday विश करता है और फिर तारे गिनते हुए जाने कब वो सो जाता है। तभी दूसरी तरफ हम इस ड्रामे के हीरो मैक को देखते हैं जो कि अब सेलिब्रिटी बन चुका था। उसकी न्यू फिल्म आने वाली थी जिसका प्रमोशन वो जोरों शोरों से कर रहा था और अपने फैंस के बीच बैठा होता है। तभी उसके फैंस उसे पूछने लगते हैं क्या उनका हीरो अभी भी सिंगल है, जिस पर मैक के पास कोई भी लफ्ज नहीं रहता सिवाय हाँ के। ये कहकर फैंस के बीच से वो चला जाता है और अपनी सेक्रेटरी से कहता है कि वो कुछ दिनों के लिए तन्हा वक्त गुजारने के लिए यहाँ से बाहर जाने वाला है। हालांकि वो मना करती है लेकिन मैक रुकता नहीं, सीधा ही हेनम के उस सुसाइड वाली जगह पर पहुंच जाता है जहां पर वो पानी में व्हाइट रोज को फेंकते हुए कहता है कि आज सत्रह साल बीत गए हैं लेकिन मोहब्बत हमारी अभी भी ताज़ी है। यूं बिना बताए मेरी जिंदगी से क्यों गई, ये सवाल उम्र भर मुझ में बना रहेगा और मैं हर साल तुम्हें इस जगह देखने आता रहूंगा। तभी उसका फ्रेंड आता है जिसका नाम वीरू होता है। वो मैक से कहता है इतने सालों में तुम उसे भूल नहीं सके, लेकिन अब उसे भूलने की कोशिश करो वरना तुम्हारी लाइफ डिस्ट्रॉय हो जाएगी। उसकी ये बात सुनकर मैक रोने लगता है और कहता है कि जिसे वो इतना चाहता था उसके सुसाइड के पीछे की वजह भी वो नहीं जान सका, क्या यही उसका प्यार था? फिर कहता है कि खैर जब तक ये वजह उसे पता नहीं लग जाएगी तब तक हर पल अपनी यादों से वो हेनम को जोड़े रखेगा। ये कहकर वो गोलू के बारे में उससे पूछने लगता है क्योंकि मैक को पता था कि हेनम का एक भाई है जो कि अब सत्रह साल का हो गया है और उसी से ये पता लग सकता है कि हेनम के सुसाइड के पीछे की क्या वजह थी। जिस पर बीरू कहता है कि ठीक समय का इंतजार वो कर रहा है और जल्द ही सब कुछ पता लगाकर उसे बता देगा। तभी मैक के सेक्रेटरी के उसके पास कॉल आती है, तब पता चलता है कि कुछ मैगजीन कवर पिक्स के लिए उसे अर्जेंट ही जाना होगा। ये सुनने के बाद मैक निकल पड़ता है। अगले दिन गोलू स्कूल जाता है जहां पर उसकी एक फ्रेंड होती है जो बहुत ही खुश हो रही होती है क्योंकि मैक जैसे सेलिब्रिटी को देखने का चांस जो उससे मिल रहा था। ये बात जब वो गोलू से कहती है तो वो कोई खास इंटरेस्ट नहीं लेता और वो क्लासरूम में चला जाता है। क्लास खत्म होने के बाद सारे ही लोग स्कूल से आने लगते हैं इसी स्कूल में वीरू भी जॉब करता था, इसलिए वो गोलू पर तगड़ी नजर बनाए हुए था। और आज वो गोलू से थोड़ी बहुत बात करता है, लेकिन गोलू उससे अनजान होता है। खैर अब घर आने के बाद गोलू अपने रूम में जाता है। उसके रूम में रिनोवेशन का काम हो गया था और ये गोलू की बहन का रूम था। इस रूम को सत्रह साल के बाद आज ओपन किया गया था, इसलिए इस रूम को मरम्मत की सख्त जरूरत थी, जो कि अब हो चुकी थी। इसलिए रूम बहुत ही प्यारा लग रहा था, जिसका मजा अब गोलू डोर को बंद करके ले रहा था। तभी रूम में एक लड़की नजर आती है, जिसे देखकर गोलू उसके बारे में पूछने लगता है। तब पता चलता है कि वो लड़की उसकी बहन है। तभी गोलू को अपनी बहन की फोटो याद आती है, तब वो उससे डर जाता है कि ये बहन नहीं बल्कि बहन का भूत है, इसलिए वो दूर भागने लगता है। लेकिन हेनम उसे रोक लेती है और कहती है कि वो उसकी बड़ी बहन है, इसलिए उसको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बस उसके साथ थोड़े वक्त बिताना चाहती है। और हेनम को इस बात की सबसे ज्यादा खुशी है कि वो किसी को नजर नहीं आती, सिर्फ गोलू ही उसे देख पा रहा था। खैर अब भाई बहन की अच्छी दोस्ती हो जाती है। गोलू कहता है कि पुनर्जन्म लेकर वो वापस से दुनिया में क्यों नहीं आ जाती, जिस पर हेनम कह देती है कि पुनर्जन्म का ऑफर क्लोज हो चुका है, इसलिए जन्म लेना तो मुमकिन नहीं, अब ऐसे ही वो उसके साथ रहा करेगी। जिस पर गोलू कहता है कि आखिर उसने सुसाइड क्यों किया। और फिर उसी दिन जिस दिन गोलू बॉर्न होने वाला था, गोलू की इस बातों को सुनकर हेनम कोई भी जवाब नहीं दे पाती, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि वो सारी ही बातों को भूल गई है, जैसे उसकी लाइफ से कुछ पल मिस हो गया है, बस ऐसा ही अब उसे फील हो रहा था। जिस पर गोलू कहता है कि अब वो बीती बातों को याद कराने में उसकी मदद करेगा। अब ऐसे ही दिन बीतते हैं, भाई बहन में बातें काफी ज्यादा होने लगती है। तब गोलू को पता चलता है कि हेनम की डेथ के बाद उसके पिता हेनम के रूम में उसकी अस्थियों को रखते हुए दोबारा से हेनम को इस रूम में बुलाए थे। हेनम मरने के बाद भी पापा की बात को इनकार ना कर सकी, फौरन एक कमरे में आ गई। तब उसने देखा कि उसके फादर अपनी बेटी के लिए बहुत ही रो रहे हैं। पूरे घर में खामोशी के वजह अब बस हेनम ही बनी हुई थी। हर पल हेनम के फादर खुद में गुम रहा करते थे। ये बातें हेनम की सौतेली माँ को बहुत ही बुरी लगती है। वो हेनम के फादर पर बहुत ही गुस्सा करती हैं और कहती हैं कि एक के मरने से पूरे घर को क्यों मार डाले हैं, एक कमरे में क्यों खुद को बंद रखते हैं। बीबी की ये बात सुनकर उस दिन हेनम के फादर आखिरी बार अपनी बेटी के लिए बेटी के रूम में दिल भर के रोती हैं। उनके साथ हेनम भी रो पड़ी थी। फिर हेनम के फादर उस दिन रूम को लॉक कर दिए थे।
इस तरह हेनम उस कमरे में रह गई थी। इस तरह सत्रह साल हेनम उस रूम में कैद रही थी। आज सत्रह साल के बाद उसे आज़ादी मिली थी, इसलिए रोती भी है और हंसती भी है। हंसती इसलिए है कि अब वो गोलू के साथ बाहर भी जाया करेगी और वो गोलू के स्कूल भी जाने की बात करती है, जिस पर गोलू स्टार्ट में थोड़े नखरे करता है और बाद में कहता है कि ठीक है, वो अपने साथ उसे स्कूल लेकर जाएगा। जिसके बाद ये लोग ड्रेस को सिलेक्ट करने लगते हैं, जिसमें हेनम को कुछ पुराने कपड़े नजर आते हैं, इसलिए वो उसे जलाने की बात करती है, जिस पर गोलू एग्री हो जाता है और बहन के कहने पर सारे ही कपड़ों को जलाने लगता है। तभी गोलू के फादर देख लेते हैं, तब वो उसके पास आते हैं और उसको स्लैप करते हैं और कहते हैं कि उन्होंने रूम दिया है, ना कि रूम में रखे हुए हर सामान को उसके नाम किया है। उसकी हिम्मत कैसे हुई कि उसने अपने बड़ी बहन के कपड़े को जलाया है, जिस पर गोलू कुछ नहीं बोलता, सिर्फ रोता है और वहां से चला जाता है। लेकिन तभी गोलू की माँ आती है और अपने हस्बैंड को मना करती हैं कि मरी हुई बेटी के लिए जिंदा बेटे को मारने की हिम्मत कैसे किए, ऐसे बर्ताव अगर रहा तो ये भी मर जाएगा, फिर जीना इन्हीं यादों के साथ। ये कहकर उनके पास से चली जाती है। हेनम के फादर रोते हुए जले कपड़ों को उठाने लगते हैं। उधर गोलू रो रहा था, तभी उसके पास उसकी बहन आती है। गोलू उसे देखकर कहता है पापा ने कभी प्यार किया ही नहीं, लेकिन नफरत जरूर उससे किया है। मरी तो वो है, लेकिन उसकी सजा गोलू को क्यों मिल रही है, आखिर क्यों, क्या गलती है गोलू की? उसे पैदा होते ही मर जाना चाहिए था, क्योंकि उसकी बहन ने उसके पीछे ये मुसीबत जो छोड़ दी, जो सारी उम्र गोलू का पीछा नहीं छोड़ेगी। लगातार गोलू ये बातें कहते हुए रोते जा रहा था और अपनी बहन को देखे जा रहा था, और बहन है कि अपने भाई को रोता हुआ देखकर रोने लगती है। तभी हमें मैक को दिखाया जाता है जो कि शराब में धुत हेनम को याद किए जा रहा था। अब वो बहुत ही फेमस हो गया था, लेकिन हेनम के बिना इस दौलत शोहरत का क्या करना, इसी गम में वो खोया रहता है। तभी उसकी सेक्रेटरी उसे बुलाती है और कहती है कि फोटोशूट के लिए जल्द ही आपको आना होगा। अब ये बात सुनकर मैक उसके पास जाता है, जहां पर फोटोशूट स्टार्ट होता है। अब उसे गोलू के स्कूल भी जाना होता है, लेकिन वो बहुत ही डिस्टर्ब होता है और उसके फैंस हैं कि उसका बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। इधर हेनम गोलू के साथ स्कूल जाने का प्लान बना रही होती है और यहीं पर इस पार्ट का एंड हो जाता है। अब अगले एपिसोड में हमें इसके आगे की कहानी का पता चलेगा, जो कि जल्द ही हमारे इसी चैनल पर अपलोड किया जाएगा। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें।
जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आपके पास पहुंचे। फ्रेंड्स, ये कहानी आपको कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।